आप Exam tour देख रहे हैं। अभी हम लोग चर्चा करेंगे JSSC को लेकर, यानी झारखंड SSC का जो भी एग्जाम दिए हैं वो अपना अपना विचार जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। लगातार प्रश्न विद्यार्थी उठा रहे हैं कि प्रश्न पत्र लीक है, प्रश्न पत्र में गलती किया गया है और हूबहू कई सारे प्रश्नों को उठा दिया गया है, तो आखिरकार ये exam रद्द होगा या नहीं होगा या कैसे चलेगा, एक एक बिंदु पर बातचीत करेंगे, कहां कहां कमियां है। मेरे साथ नवीन सर हैं। सर आपका स्वागत है Exam tour.
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर दोबारा एग्जाम हो रहा था JSSC का, दोबारा में भी प्रश्न उठने लगा।
एक्चुअली मैं अभी अगर आप पिछले पाँच से दस साल के इतिहास झारखंड में जो भी एग्जाम चल रहे हैं देखेंगे तो बहुत गंदा पोजीशन है एक तरीके से कहिए वहाँ के आयोग का।
जी। हम्म।
एक बार में कोई चीज पूरा होता नहीं है।
हम्म।
यही एग्जाम जनवरी में लिया गया था और जनवरी में इतना ज्यादा गड़बड़ी इस एग्जाम में हुई थी कि एक एसआईटी का गठन किया गया था और बाद में चल करके सब बात प्रमाणित हुई और एग्जाम को रद्द करना पड़ा और इसी का दोबारा एग्जाम अभी लिया गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब इस एग्जाम में कहाँ कहाँ खा-, खामियां रही तो अब देखेंगे कि छात्रों का एक प्रतिनिधि, प्रतिनिधिमंडल जाके, अ, राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार जी से भी मिले हैं कि एग्जाम को रद्द किया जाए, इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए वगैरह वगैरह।
हम्म। हम्म।
कारण ये रहा कि कई, अ, कुछ एक ऐसे सेंटर रहे कि जहां पर सेकेंड सीटिंग का क्वेश्चन, आश्चर्य आपको होगा, हंसी भी आएगा कि सेकेंड सीटिंग का क्वेश्चन फर्स्ट सीटिंग में बांट दिया गया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जब बच्चे फर्स्ट शिफ्ट में बांट दिया गया, आप न्यूज़पेपर में देखिए ना, तो फिर, अ, फिर बच्चे बनाए भी उस प्रश्न पत्र को, बाद में चल करके लगता है उनको पता चला होगा तो फिर उनको रोका गया, फिर प्रश्न लिया गया, फिर दूसरा प्रश्न दिया गया।
फर्स्ट शिफ्ट में बांट दिया गया, हम्म। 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 हम्म।
तो ये कितना बड़ा मिस्टेक हुआ ये आप अंदाजा लगा सकते हैं।
हम्म।
और वहाँ का चेयरमैन, अ, शायद प्रशांत सर नाम है, वहाँ के चेयरमैन का ये स्टेटमेंट कि अ, अगर सील अगर उसका नहीं लॉक है, मतलब कि सील खुला पाया गया तो ये बहुत आपत्ति वाली बात नहीं है।
हम्म। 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 हम्म, ये कोई आपत्ति नहीं है।
अ, नहीं, उनके द्वारा ये, अ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया है कि ऐसा संभव है, कभी-कभी हो जाता है, मतलब इस तरह की बातें कही गई कि ऐसा कभी-कभी हो जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
इसके अलावा आप देखेंगे कि कई सारे सेंटर पर बच्चे पकड़ाए हैं, उनके पास आंसर कुंजी भी थी, पुलिस प्रशासन भी सॉल्व करवाते हुए पकड़े गए, एग्जाम से पहले, अ, आंसर भी पकड़ा गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब इतना बड़ा आरोप प्रत्यारोप और इतनी, अ, ज्यादी, अ, इतना ज्यादा, अ, इस तरह का भ्रष्टाचार, भ्रष्टाचार ही, अ, इसको कहा जाए कि पहले क्वेश्चन आपको आंसर मिल जा रहा है वगैरह वगैरह, तो छात्र कैसे भरोसा करेंगे, कैसे विश्वास करेंगे?
हम्म। हम्म। हम्म।
और आप स-, इससे भी बड़ा चीज देखिए कि, कि वहां जो क्वेश्चन सेट जो करते हैं, जो एक्सपर्ट ग्रुप होगा, किस तरह का एक्सपर्ट ग्रुप है कि दो हज़ार, अ, अठारह, अ, और दो हज़ार बाईस SSC का पूछा गया क्वेश्चन में से, अ, सोलह सोलह क्वेश्चन डायरेक्ट लगातार हूबहू मैथ और रीजनिंग का क्वेश्चन वहां पर दिया गया था।
हम्म। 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 हूबहू। हम्म। हम्म।
यहाँ तो आजकल क्या है कि पूरा क्वेश्चन आप टाइप गूगल में कर दीजिए, पूरा कहाँ से लिया गया है पूरा डेटा ही निकाल देती है।
हम्म।
ठीक है, कहीं कहीं से क्वेश्चन रिपीट करता है, दिक्कत उसमें नहीं है, लेकिन सोलह क्वेश्चन लगातार रिपीट कर जाना ये एक मायने रखता है कि किस तरह का आप एक्सपर्ट ग्रुप रखे हुए हैं, कैसे आप क्वेश्चन तैयार करवाते हैं कि इतना ज्यादा लगातार उठा करके इतना कम मेहनत कर, मतलब मेहनत ही नहीं करना चाहते हैं, कहीं से उठा करके डायरेक्ट रख दिए, मतलब खाना पूर्ति टाइप का चीज आप कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो किस विश्वास के साथ छात्र वहां पर तैयारी करेंगे, किस विश्वास के साथ फॉर्म भरेंगे, तो एकदम भरोसा का काबिल नहीं है।
हम्म। हम्म।
और इसीलिए करके बहुत सारे अब छात्र ना भरोसा उठ गया है पूरी तरीके से झारखंड jssc से।
हम्म। हम्म।
लगातार छात्रों की डिमांड रहती है कि कोई उस तरह का व्यवस्था दिया जाए जहां इस तरह के भ्रष्टाचार का कोई स्थान नहीं रहे।
हम्म। हम्म।
अभी देखिए ना, कुछ दिन पहले झारखंड में फिजिकल चल रहा था, कितने बच्चे उसमें डेथ कर गए।
हम्म। डेथ कर गए। हम्म।
तो, तो सरकार पता नहीं क्यों एजुकेशन को इतना बहुत ज्यादा सीरियस नहीं लेते हैं।
हम्म।
तो इस पर निश्चित रूप से सीबीआई जांच भी होनी चाहिए और इस एग्जाम को रद्द भी किया जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और अब आश्वासन तो दिया गया है चेयरमैन के द्वारा, अगर इस तरह की संलिप्तता कुछ भी पकड़ में आती है तो कब पकड़ में आएगी?
हम्म।
सारा कुछ तो क्लियर है, पेपर आप देख रहे हैं, लगातार इस पर चर्चा पर परिचर्चाएं चल रही है।
हम्म।
आप इस पर जितना जल्दी होगा एक्शन लीजिए, एग्जाम कैंसिल कीजिए और फुल प्रूफ व्यवस्था जिस तरीके से इधर बिहार में हाल फिलहाल में आप देखें, खास करके टीआरई थ्री में देखे, इधर जो बिहार पुलिस का एग्जाम हुआ उसमें देखे, कुछ इस तरह से अपने पड़ोसी यूपी पुलिस भी अपने पड़ोसी राज्य से भी आप सीख लीजिए, यही चीज होना चाहिए।
हम्म। यूपी पुलिस भी बहुत अच्छा से हुआ।
क्यों वहां के छात्र इतना परेशान होंगे?
सर क्या उम्मीद करे विद्यार्थी, जिस तरीका से ये आरोप लग रहा है 6 लाख प्लस स्टूडेंट है, दो, अ, केंद्र बनाया गया 800 के करीब में सब केंद्र बना था, इतना बड़ी संख्या में सब कुछ था, क्या विद्यार्थी उम्मीद करें कि उनके साथ न्याय मिलेगा?
हम्म। नहीं, नहीं, आठ सौ तेईस सेंटर बनाया गया था। उम्मीद तो आ, होना ही, उम्मीद तो बच्चे करेंगे ही कि आ, नहीं करेंगे तो बच्चों के साथ अन्याय होगा। हमको लगता है फिर एग्जाम कैंसिल होगा, क्योंकि जिस हिसाब से लगातार सुनने में आ रही है या पेपर रंगा हुआ रहता है इस तरह के न्यूज से, तो फिर कैंसिल। अब सरकार से है गुजारिश कि जितनी जल्द से जल्द हो आ, उसको कैंसिल करें और तुरंत दोबारा एग्जाम की व्यवस्था की जाए।
हम्म। सर कभी भी कोई exam रद्द होता है, क्यों ना उसके अंतिम समय तक पहुंचा जाता है कि अंतिम व्यक्ति कौन है जो इसको सबसे पहले प्रश्न लीक कराया या इससे जुड़ा हुआ है, ना सीबीआई जांच होता है ना कुछ उस तरीका के न्यायिक देखरेख में भी जांच कभी नहीं कोई होता है।
अभी देखिए ना कि जैसे उत्तरांचल में फुल प्रूफ व्यवस्था की बातें कही गई और उतना मतलब आ, कहा गया कि जो भी इस तरह के व्यवस्था में संलिप्त पा, पाए जाएंगे उस पर कठोर कार्रवाई की जाएगी।
हम्म। हम्म।
अब जब कठोर से कठोरतम कार्रवाई नहीं होगी, आप पकड़ाता है, कुछ दिन जांच चलती है, धीरे धीरे मामला ठंडे बस्ते में जाती है, फिर वो बाहर निकल जाती है।
हम्म।
तो जब तक आप वैसा व्यवस्था नहीं करेंगे, जब तक दहशत आप नहीं बनाएंगे उस तरह का जो इसमें संलिप्त व्यक्ति पाए पकड़े जाते हैं, तब तक ये क्रम चलता रहेगा।
हम्म। हम्म।
इसलिए करके सरकार को उस तरह की व्यवस्थाएं करनी चाहिए। अभी सेंट्रल में भी देख रहे हैं लगातार चर्चाएं चल रही है कि इस तरह के भ्रष्टाचार को कम करने के लिए सख्त से सख्त कार्रवाई का प्रावधान होना चाहिए, तो जल्द से जल्द इसको लागू करा करके इम्प्लीमेंट करवाना चाहिए।
तो जो भी JSSC का एग्जाम दिए हैं, यदि आपके पास भी कोई साक्ष्य हो, कोई जानकारी हो, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करिएगा। नेक्स्ट पर उस पर फिर से चर्चा करूंगा। आप क्या विचार रखते हैं झारखंड SSC के बारे में, क्या आप सोच रहे हैं, आपका क्या डिमांड है, वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। सर, समय देने के लिए बहुत बहुत।
जी, बहुत बहुत आभार आपका।